हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस हमारे नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि Bank Of Maharashtra का customer request form kaise bharte हैं। ठीक है गाइज, अगर आपके पास Bank Of Maharashtra का अकाउंट है तो ये वाला अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो ये ज़रूरी है आप लोग को वीडियो पूरा शुरू से अंत तक देखिए गाइज। और सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर ये वाला फॉर्म किस किस काम में आता है, तो गाइज ये वाला फॉर्म अगर आपके मान लीजिए बैंक का kyc करवाना हो तो ये फॉर्म भरना पड़ता है। उसके अलावा इस फॉर्म के थ्रू आप अपना एड्रेस अपडेट करवा सकते हैं, चेंज करवा सकते हैं। उसके अलावा गाइज इसमें आप जो है अपना मोबाइल नंबर चेंज करवा सकते हैं इस फॉर्म के थ्रू। और उसके अलावा गाइज आप इसमें जो है अपना सिग्नेचर चेंज करवा सकते हैं। और अगर आपको chequebook अप्लाई करना हो या chequebook बंद कराना हो, atm अप्लाई करना हो, atm बंद करवाना हो तो इस फॉर्म के थ्रू आप कर सकते हैं। ठीक है, उसके लिए गाइस सबसे पहले मैं बता दूं भरने के लिए यहाँ पे सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पे ब्रांच नेम डाल देना है, जो कि हमने डाल दिया है गोपालगंज। उसके बाद यहाँ पे ब्रांच कोड डाल देना है, आपको नहीं मालूम है तो छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ डेट आपको डाल देना है, जिस डेट में ये वाला फॉर्म भर रहे हैं, जिस डेट में ये वाला फॉर्म भर रहे हैं वो डेट यहाँ पे डाल देना है। फिर गाइज यहाँ पे एप्लीकेशन नाम, यहाँ पे जो खातेदारक का नाम यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ मोबाइल नंबर आपको अपना डाल लेना है। फिर यहाँ पे अकाउंट टाइप में सेलेक्ट कर लेना है, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। हमने सेविंग अकाउंट सेलेक्ट किया है। और उसके बाद गाइज देखिए यहाँ पे ये देखिए, उसके बाद यहाँ पे ऐड या अपडेट पर्सनल डिटेल, तो यहाँ पे अगर आपको अपडेट करवाना है तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट KYC आईडी, यहाँ पे देखिए अपडेट KYC आईडी में यहाँ पे टिक कर लेना है। फिर यहाँ पे जो आईडी आप लगा रहे हैं प्रूफ के तौर पे वहाँ सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप आधार पैन जो भी लगा रहे हैं टिक कर लेंगे, हमने वोटर आई कार्ड लगा दिया है। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर डाल देना है। ठीक है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर डालने के बाद गाइस देखिए यहाँ पे दूसरे नंबर पे अगर एड्रेस चेंज करवाना है तो यहाँ पे टिक कर देंगे। और उसके बाद देखिए गाइस यहाँ पे एड्रेस आपको भर लेना है, एड्रेस और विलेज सिटी, फिर यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डाल देना है आपको। उसके बाद यहाँ पे आपका कंट्री, फिर यहाँ पे देखिए स्टेट, फिर यहाँ पे एरिया का पिन कोड डाल लेना है। एरिया पिन कोड डालने के बाद यहाँ पे कंट्री कोड डाल लेना है आपको। ठीक है, कंट्री कोड डालने के बाद गाइस देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप में क्या दे रहे हैं एड्रेस प्रूफ के तौर पे, तो यहाँ पे जो एड्रेस प्रूफ दे रहे हैं, आधार दे रहे हैं तो आधार पे टिक लगा लेंगे। हम यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ वोटर आईडी कार्ड पे टिक कर लिया हमने। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे एड्रेस चेंज करवा रहे हैं तो फादर या मदर या हस्बैंड का नाम यहाँ पे आपको डाल देना है। ठीक है, उसके बाद गाइस देखिए नीचे यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर डालना है आपको। पैन कार्ड का नंबर डालने के बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना है। ईमेल आईडी है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं है। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे अगर आपको कोई नाम में चेंजिंग करवाना है तो यहाँ पे देखिए चेंज माई नाम, तो जो आप, आप जो नाम डालना चाहते हैं नया में वो नाम यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो छोड़ सकते हैं अगर नहीं करवाना है तो। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे दस नंबर में मोबाइल नंबर चेंज करवाना है तो जो नया मोबाइल नंबर है वो नंबर डाल देंगे। अगर मोबाइल नंबर नहीं चेंज करवाना है तो इसको भी छोड़ देंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए ये फर्स्ट पेज कंप्लीट हो गया। अब आते हैं सेकंड पेज पे।
तो गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला सेकंड पेज आ गया। तो यहाँ पे देखिए ये सेकंड पेज में दे रहा है कि आपको सिग्नेचर अगर चेंज करवाना है तो यहाँ पे ओल्ड सिग्नेचर आपका जो है वो करना है, और जो नया सिग्नेचर कर चेंज मतलब जो रखना है करंट में सिग्नेचर, वो सिग्नेचर यहाँ पे होगा, ठीक है। अगर सिग्नेचर भी नहीं चेंज करवाना है तो इसको भी नहीं भरेंगे, ठीक है। और जो जो मतलब ज़रूरी है जो आपको चेंज करवाना है वही भरेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे में बहुत सारा है फिक्स डिपॉजिट वगैरह, यहाँ पे अदर अकाउंट रिलेटेड सर्विस, तो इसको हमको नहीं भरना है, ठीक है। हमको नीचे आना है और यहाँ पे देखिए गाइस चेक रिलेटेड सर्विस है, तो अगर आपको चेक लेना है तो यहाँ पे टिक कर देना है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे फिर टिक कर देना है चेक के लिए। उसके बाद कितना पेज का चेक चाहिए यहाँ पे टिक कर देना है। फिर यहाँ पे नेम ऑन चेक, चेक पे क्या नाम रखना है तो वो नाम डालेंगे, वही नाम cheque book पे छप के आएगा, ठीक है। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे एड्रेस आपको डाल देना है, जिस एड्रेस पे cheque book डिलीवर होगा वो पूरा पता आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। अगर गाइस cheque book का भी फैसिलिटी नहीं लेना है तो आपको ये भी नहीं भरना है, ठीक है। अगर लेना चाहते हैं तो इस cheque book का फैसिलिटी तो भर देंगे। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे डेबिट कार्ड का सर्विस है, atm कार्ड अगर आपको लेना है तो यहाँ पे टिक कर देना है और वो आपके एड्रेस पे डिलीवर हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद गाइस देखिए अगर atm कार्ड अगर बंद करवाना हो, उसके बाद गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आपको atm कार्ड अगर लेना है नया वाला है तो यहाँ पे टिक कर देंगे और यहाँ पे नाम डाल देंगे, वही नाम atm कार्ड पे छप पे आएगा, छप के आता है, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर आपको कार्ड अगर आपके पास पहले से है वो एक्सपायर हो गया है या काम नहीं कर रहा है तो कार्ड को आप ब्लॉक करवा सकते हैं, यहाँ पे टिक करके यहाँ पे कार्ड नंबर डाल देंगे। हाँ, अगर गाइज atm से रिलेटेड भी सर्विस नहीं लेना है तो atm वाले कॉलम को भी नहीं भरेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए इंटरनेट बैंकिंग का भी सुविधा है, इससे ले सकते हैं, यहाँ पे टिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे देखिए आपको डेट ऑफ बर्थ आपको डाल देना है। अगर ये भी सर्विस नहीं लेना है इंटरनेट बैंकिंग का तो इसको भी खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे इसको देख सकते हैं पर्सनल पेंशन सर्विस है, उसके बाद लॉकर सर्विस है, तो गाइज ये सब नहीं भरना है। उसके बाद गाइज देखिए यहाँ पे नीचे आ जाना है और क्या करना है कि आपको अपना साइन कर देना है, ठीक है। साइन करने के बाद ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे, यहाँ पे नहीं भरना है, आपको यहाँ पे जो है वो बैंक वाले लोग भरते हैं, आपका सारा डिटेल यहाँ पे वो लोग भरेंगे। और गाइज इस फॉर्म के साथ आपको पासपोर्ट, पासपोर्ट साइज फ़ोटो और आपका डॉक्यूमेंट और पैन कार्ड और पासबुक लेके जाना है। और जो जो ज़रूरत है इस फॉर्म के साथ, मतलब आप, आपको सिर्फ kyc करवाना है तो अपना डिटेल सिर्फ भर देंगे। अगर उसके अलावा कोई चेंजिंग करवाना हो नाम में, एड्रेस में, तो उसके हिसाब से मैंने आपको बता ही दिया, जो ज़रूरत है वो भरेंगे, जो ज़रूरत नहीं है तो नहीं भरेंगे, ठीक है गाइस। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।